omshanti. 25 अगस्त 2024 दादी जी के 17वें पुण्यस्मृति दिवस पर दादी जी को हम सब भाई बहनों की ओर से सत सत नमन। दादी जी के अव्यक्त मास में हम दादी जी की विशेष शिक्षाओं का मनन कर रहे हैं, जिसमें दादी ने हम बच्चों को बाप समान संपूर्ण संपन्न बनाने के लिए अंत समय में विघ्न व परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करने के लिए अनेक सहज युक्तियां बताईं। ऐसे ही दादी कहती, देह अहंकार, देह अभिमान और देहभान में अंतर। देह अहंकार माना धन का अहंकार, पोजीशन का अहंकार, लौकिक अलौकिक प्राप्तियों का अहंकार, ज्ञान का अहंकार, बुद्धि का अहंकार, कुल व जाति का अहंकार, रूप की सुंदरता का अहंकार, ताकत का अहंकार, परिवार का अहंकार, अपनी किसी विशेष कला का अहंकार, पढ़ाई का अहंकार, दान का अहंकार, अनुभवीपन का अहंकार, पुरुषार्थ का अहंकार, अपने गुणों का अहंकार, अपनी धारणाओं का अहंकार, अपने त्याग का अहंकार, क्लास कराने का, भाषण करने का अहंकार, अपनी इन्वेंशन का अहंकार, प्राप्त हुई सिद्धियों का अहंकार। देह अहंकार वाला समझता मैं राइट हूं, दूसरे सब रॉन्ग है, मैं जो बोलूं जो सुनाऊं वह राइट है, मेरा सेंटर बहुत अच्छा, मेरे स्टूडेंट बहुत अच्छे, मेरे सब प्रोग्राम बड़े एक्यूरेट होते हैं, अपना ही वर्णन करता रहेगा, मेरे पन के नशे में बुद्धि चूर रहती है। बाबा ऐसे को सांडा कहते हैं। अहंकार वाले को छोटी छोटी बातों में क्रोध आ जाएगा। क्रोध अहंकार का भाई है, जोश अभिमान वाले का भाई है। क्रोध, जोश और फीलिंग, इन तीनों शब्दों की गुह्यता में जैसे अंतर है, वैसे ही देह अहंकार, देह अभिमान और देहभान में भी बहुत अंतर है।
देह अभिमान, दादी कहती अपनी महिमा सुनकर खुश होना, दूसरे की महिमा कोई करे तो सहन ना करना, दूसरों की निंदा करना, किसी को आगे बढ़ता हुआ देख ईर्ष्या व जेलेसी उत्पन्न होना, मान शान की इच्छा रखकर सेवा करना, दूसरों के अवगुणों का वर्णन करना, अपने को रियलाइज ना करना, दूसरा बदले तो मैं बदलूं अथवा बदला लेने की भावना रखना, टोंट कसना, हंसी उड़ाना आदि। देह अभिमान वाले की वाह वाह करो तो काम करेगा, मान दो इज्जत दो तो मन ठीक रहेगा। अगर मान ना मिले तो माइंड डिस्टर्ब, अवस्था डावाडोल। उसका आधार है हर एक बात के लिए। उनकी बड़ाई करो, उनकी बात मानो, उनको इंचार्ज रखो, पहले मान दो फिर काम बताओ। उनका आधार ही मान शान है। अगर मान ना दिया, खातिरी ना की तो अवस्था खराब। मुझे कोई पूछता नहीं, मेरी कोई रिस्पेक्ट नहीं, मेरा कोई ध्यान ही नहीं रखता, यह सब देह अभिमान है। वह कभी भी अपनी भूल को स्वीकार नहीं करेगा, दूसरों की छोटी सी बात को नोट करेगा, उसे काटेगा। उसके लिए स्वयं को सॉरी कर लेना बहुत मुश्किल है। उसमें निर्माणता का गुण नहीं होता। दूसरे को आगे बढ़ना भी सहन नहीं होता। अपनी बात को सिद्ध करने की जिद करेगा। वह अपने स्वभाव के वश होगा। उसमें सहन शक्ति नहीं होगी। किसी की बात को मानने की, त्याग की शक्ति नहीं होगी। उसमें हर कार्य करने की शक्ति होगी, लेकिन वाह वाह करो, पुश करो तो कर, कार्य करेगा। देह अभिमान वाला अंदर में यह रियलाइज अवश्य करता, यह मेरी कमी है, लेकिन मैं उस कमी को परिवर्तन कर लूं, यह नहीं सोचता। कहेगा मेरे में है तो क्या, सब में भी तो है। देह अभिमान वाले के सामने तुरंत दूसरा आता, वह दूसरों के लिए राय बहादुर होता। फलाना ऐसा क्यों नहीं करता? यह बोल देह अभिमान वाले के हैं। देही अभिमानी दूसरों के गुणों को, देही अभिमानी वाला दूसरों के अवगुणों को ना देख, अपने अंदर देखने और परिवर्तन करने की शक्ति रखता है। वर्तमान समय मेजोरिटी ब्राह्मणों के बीच इस देह अभिमान का ही विशेष विघ्न है, इसका ही फोर्स है। देह भान, दादी कहती जरा सी बात में डर जाना, भयभीत होना, लज्जा, शर्म, देह में ममत्व, नाजुक बनना, बीमारी का स्वरूप बन जाना, नाज नखरे से चलना, आराम पसंद बनना, शक्ति होते हुए भी शक्तिहीन बनना, आलस्य आना, थोड़ी सी सर्विस में थकावट, टिप टॉप होकर रहना। देह का भान यह बहुत सूक्ष्म बात है। जिनमें देह भान नहीं, उनका बाबा की हर दिनचर्या पर पूरा ध्यान रहेगा। वह बाबा के यज्ञ का हर कार्य बहुत प्यार से करेंगे, चाहे कोई हार्ड वर्क मिले, चाहे ऑफिस का वर्क मिले, चाहे बर्तन साफ करने का, दोनों में समान होगा। अगर देह भान है तो ऑफिस का काम खुशी से करेगा, बर्तन साफ करने को कहो तो हिचकेगा। जिन्हें देह का भान है उन्हें हर बात का साधन चाहिए, हर प्रकार की सेल्वेशन चाहिए। सेल्वेशन नहीं तो सेवा नहीं। सेल्वेशन को आधार बनाना यह देहभान है। मुझे पूरा साधन मिले तो मैं काम करूंगी, नहीं तो नहीं। देहभान वाला कोई भी कार्य उमंग से ना करके दूसरों से कराएगा, खुद आलस्य के वशीभूत होगा, सोचेगा कोई दूसरा कर ले तो ठीक, उसमें सेवा का उमंग नहीं होता, सुस्ती होती है। वह दूसरे को आधार बनाकर चलता, निराधार नहीं होता।
उसमें अपने शरीर को भी चलाने की शक्ति नहीं होती, अपने को मोल्ड करने की शक्ति नहीं। देह भान के कारण बाबा के कार्य में चुस्ती नहीं रहती, हिम्मत उल्लास नहीं होता। देह भान को खत्म करने के लिए सर्व सेल्वेशन का त्याग चाहिए। देह भान निकलने की निशानी ही है सब कुछ त्याग, बेहद का वैराग्य। देह भान के कारण ही बांधेलियां अपना बंधन नहीं तोड़ सकती। मुझे लोग क्या कहेंगे, शर्म आती है, लोक लाज यह भय रहता है। उनके अंदर सूक्ष्म में रहता, कोई मुझे कुछ कह ना दे, देख ना ले। वह अपनी कर्मेंद्रियों के वश होते हैं, कर्मेंद्रियों पर अधिकार नहीं होता। उनका हर कर्म निर्बलता का होता है। मैं स्त्री हूं, स्त्री व पुरुष चोले का भान ही देहभान है। उसी भान से चलना, बोलना, यह सब देहभान में आता है। अच्छा, तो ऐसे ही और दादी जी की शिक्षाओं के लिए बाबा के चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा bk भाई बहनों को शेयर करने की सेवा जरूर करें। omshanti.